और अब जो अगला पैनल हमारे साथ यहाँ पर मंच पर मौजूद रहेगा, Star Imaging and Path Lab private limited से डॉक्टर समीर भाटी डायरेक्टर हैं आप। डॉक्टर समीर, आप प्लीज मंच पर आएं। अगले पैनल में डॉक्टर समीर हमारे साथ यहाँ पर मौजूद रहने वाले हैं, उनसे सवाल जवाब हम करेंगे, बहुत सारी चीजों को जानने की कोशिश करेंगे, क्योंकि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप को लेकर वो देखिए प्रदेश में सरकार के साथ PPP model में काम कर रहे हैं और ऐसे में ये सवाल जवाब भी हम उनसे करने की कोशिश करेंगे। जेपी, आप भी प्लीज मंच पर आएं, जो इस पैनल को आगे बढ़ाएंगे और कई सारी चीजें रहेंगी। वेलनेस सेंटर को लेकर भी सवाल जवाब उनसे होने वाले हैं, किस तरह से काशी को लेकर आगे उनकी प्लानिंग है, ये जानने की भी हमारी कोशिश रहेगी।
तो देखिए, जिस तरह हम चर्चा कर रहे हैं, जनप्रतिनिधियों से भी हमारी चर्चा हो रही है मॉडर्न बनारस में, लेकिन इस वाराणसी को खूबसूरत और यानी आर्थिक स्थिति से मजबूत बनाने में बहुत सारे व्यापारी वर्ग, इसका मतलब स्वास्थ्य क्षेत्र से जुड़े लोग, जो और भी सेक्टर से है, रियल स्टेट से जुड़े लोग, तमाम ऐसे लोग हैं, उनकी भी अहम भूमिका है। इसलिए उन्हीं मेहमानों को हमने इसमें शामिल भी किया है। और हमारे साथ डॉक्टर समीर भाटी जी हैं। भाटी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
भाटी जी, सबसे पहले आपकी जर्नी जानना चाहेंगे, क्योंकि आदमी जब एक मंच पर आता है तो सबसे पहले उसके बारे में जानना चाहता है। ये सफर, अपना सफर जरा बताइएगा हमें।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, जैसे हम बात करते हैं अगर Health Care के अंदर, तो Health Care में अभी भारत में बात करें तो भारत में जितना भी हम ज़्यादा खर्चा करते हैं या हम लोगों का एक माइंड सेट भी बना हुआ है कि जब बीमारी होती है या बीमारी के जब कॉम्प्लिकेशन होते हैं उस समय हम हॉस्पिटल में जाते हैं, और यही सिलसिला बढ़ता जा रहा है। खास तौर पे अभी फिलहाल भी हम देखें तो युवाओं में भी अगर जिस तरह से जो बीमारी का ग्राफ है वो सब बढ़ता जा रहा है। इसी चीज को देखते हुए खैर Star Imaging and Path Lab की स्थापना तो काफी टाइम पहले हमने की थी, बट इसी उद्देश्य को लेके कि हम बीमारी के प्रिवेंशन पे अधिक काम करेंगे। और उसी तरह जब हम लोगों ने अपनी Pathology Lab को एक सेटअप किया, उसके साथ साथ हमने फिर धीरे धीरे गवर्नमेंट के साथ भी काम करना शुरू किया PPP model में। जैसा अभी प्रदेश में भी हम 20 डिस्ट्रिक्ट के अंदर काम कर रहे हैं, जहाँ पे हमने hospitals के अंदर अपनी मशीन लगाई हुई है।
पीपी मोड का जिक्र किया तो वो कैसे सुविधाएं दे रहे हैं आप ले?
जी बिल्कुल, देखिए PPP model की बात करते हैं तो जैसे अभी गवर्नमेंट ने वेलनेस सेंटर भी बनाए हैं, या अभी मैं बात करूं तो जैसे हम primary health centre, community health centre या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में ऑपरेट जिस तरह से सरकार करती है। आपने कोविड में देखा भी होगा और हमने भी कोविड के अंदर सीखा कि कई बार क्या है कि सरकार के पास इंफ्रास्ट्रक्चर है, सभी फैसिलिटीज है, पर कुछ ना कुछ चीजें कई बार सरकारी अस्पतालों में लैकिंग कर जाती है जो नहीं है। तो PPP model इसी तरह का एक टेलर मेड स्ट्रक्चर होता है कि सरकार के स्ट्रक्चर के अंदर Health Care की खास तौर पे मैं बात करूं तो क्या ऐसे गैप है, उन गैप्स को प्राइवेट पार्टनर्स फिल कर सकें कि प्राइवेट अगर hospitals में देखें या प्राइवेट Pathology Lab या इमेजिंग सेंटर्स में देखें तो उनके पास मैन पावर है, उनके पास इक्विपमेंट है, सरकार के पास दूर तक रीच है कि वो रूरल एरियाज में डीप तक पेनिट्रेशन है। तो इन दोनों का जब कॉम्बिनेशन हो जाता है और जिस तरह की सर्विसेज की रिक्वायरमेंट होती है तो वो प्राइवेट पार्टनर्स उसको फुलफिल कर सकते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कई बार सरकारी अस्पतालों के अंदर मशीनें लगी हुई है पर उसको ऑपरेट करने वाले ऑपरेटर्स नहीं है, टेक्नीशियन नहीं है, पैरामेडिकल स्टाफ नहीं है, तो उस तरह की रिक्वायरमेंट जैसे गवर्नमेंट बताती है तो कोई भी प्राइवेट पार्टनर उस चीज़ को फुलफिल कर सकता है। अभी कोविड के अंदर जैसा हमने देखा कि टेलीमेडिसिन का काफ़ी रोल रहा है और जैसे वेलनेस सेंटर खुले हैं इनमें भी टेलीमेडिसिन का काफ़ी रोल रहा है कि हर जगह सुपर स्पेशलिस्ट नहीं हो सकते, तो प्राइवेट पार्टनर्स का इसमें काफ़ी रोल रह सकता है कि वहाँ पर वो सुपर स्पेशलिटी सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं। जैसे मैं उत्तर प्रदेश की भी बात कर रहा हूँ तो जिन बीस डिस्ट्रिक्ट के अंदर हम काम कर रहे हैं, जिन बीस जिला हॉस्पिटल के अंदर, उनके अंदर जैसे पहले ct scan की सुविधा उपलब्ध नहीं थी और ct scan एक बहुत बेसिक सा इन्वेस्टिगेशन है कि कई बार किसी को हेड इंजरी हो जाती है, कोई भी और ऐसी प्रॉब्लम।
डॉक्टर समीर, आपने जिक्र किया वेलनेस सेंटर्स का, तो उसमें क्या क्या है और क्या क्या सुविधाएं हैं आपके पास?
जी।
और इसके साथ एक और सवाल महत्वपूर्ण है, देखिए शहरी क्षेत्रों में तो अक्सर आपको देखिए स्वास्थ्य की सुविधाएं मिल जाती है, लेकिन रूरल एरिया की बात करें, ग्रामीण क्षेत्रों की बात करें, उसके लिए भी आपका कोई फोकस है?
जी। बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, अगर हम अर्बन क्षेत्र की भी बात करें तो स्पेसिफिकली यहाँ पर अवेयरनेस की कमी है, लोगों को पता नहीं होता किस चीज़ के लिए कहाँ पर जाएं। एक चीज़ हो गई, फैसिलिटी सारी है बट लोगों को सिंपल सी कोई बेसिक सी प्रॉब्लम हो जाए उसको ये नहीं पता होता कि मुझे कहाँ जाकर किससे कंसल्ट करना है। तो इस चीज़ के लिए भी हमने गवर्नमेंट को प्रपोज किया है कि एटलीस्ट जो ग्राउंड लेवल पर काम करने वाले हैं, आशा वर्कर काम करने वाले हैं, उनको हम ट्रेंड करेंगे कि एटलीस्ट, क्योंकि उनकी हर एक घर के अंदर रीच होती है। जैसा हमने पेंडेमिक में भी देखा कि उस टाइम बहुत डीप पेनिट्रेशन से काम हुआ था। आप ये वैक्सीन के अवेयरनेस को लेके देख लीजिए और चीज़ों को टेस्टिंग को लेकर देख लीजिए। तो उसी तरह से जो आशा वर्कर्स है या जो कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स अभी सरकार ने जिस तरह से क्रिएट किए हैं, उनको अवेयर करना कि जितनी भी गवर्नमेंट की स्कीम है वो किस तरह लोगों तक पहुंच सके। इसके अंदर प्राइवेट पार्टनर्स का काफ़ी रोल है कि वो अवेयरनेस कैंपेन्स इस तरह की करें। जैसा हम अभी स्पेसिफिकली कुछ hospitals के अंदर कर भी रहे हैं कि हॉस्पिटल का एडमिनिस्ट्रेशन हम देख देख रहे हैं, कई जगह पर इक्विपमेंट लगे हुए हैं, उन इक्विपमेंट के लिए टेक्नीशियन अवेलेबल नहीं है, स्टाफ अवेलेबल नहीं है, वो हम प्रोवाइड करा रहे हैं। तो बेसिकली इसमें यह है कि जहां पर गैप दिखते हैं सिस्टम के अंदर, उस तरह की गैप को फिल करने के लिए प्राइवेट पार्टनर्स का रोल आ जाता है। इसी को हम PPP मोड बेसिकली कहते हैं।
सर, एक आ, सबसे बड़ी बात है, क्योंकि आजकल जो युवाओं का है वो खान पान चेंज हो गया है, लाइफस्टाइल आप देख रहे हैं, लेकिन आपकी पर्सनैलिटी देखकर तो एक बड़ी बात है कि अपने आप को मेंटेन कैसे करा जाए। आप यूथ के लिए मैं कह सकता हूँ एक आइकन हो सकते हैं, उनके लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
देखिए, पहले हम बात करते थे कि फिफ्टीज़ के अंदर कोई प्रॉब्लम आ रही है, सिक्सटीज़ में प्रॉब्लम आ रही है। फिर हमने थोड़े टाइम पहले देखा कि ये प्रॉब्लम फोर्टीज़ में आना शुरू हो गई। इनफैक्ट अभी मैं बताऊं तो जिस तरह के हम कैंपेन्स करते हैं, स्कूल में करते हैं, टीनेजर्स के अंदर करते हैं। अभी कुछ टाइम पहले एक डेटा हमने निकाला था कोविड से पहले, उसमें स्कूल में पढ़ने वाले टीनेजर्स बारह से लेके अठारह साल, सत्रह साल तक के जो बच्चे हैं, अब उनमें भी हम देखने लग गए हैं कि वो प्री डायबिटिक, कि डायबिटीज की तरफ मुड़ रहे हैं, डायबिटीज हुई नहीं है, प्री हाइपरटेंसिव कि ब्लड प्रेशर उनको होने वाला है। पच्चीस की उम्र तक देखेंगे तो काफी सारे बच्चे आपको ऐसे दिखेंगे जिनको ब्लड प्रेशर हो चुका होता है पर उनको पता नहीं होता।
फिर हम फोर्टीज़ में बात करते हैं, जब अपने करियर के पीक में होते हैं, उस समय हार्ट अटैक और ऐसी वाली समस्याएं, तो इसका बीज जो है तब से पड़ना शुरू हो जाता है। और ये इसलिए हुआ है कि जो हमारा वेस्टर्न कल्चर जो अभी बच्चों ने अडॉप्ट कर लिया, सबने अडॉप्ट कर लिया, जो खान पान है, सबसे बड़ा मेजर रीजन जो इसमें सामने निकल कर आ रहा है वो आपका स्ट्रेस लेवल। तो ये दोनों कारण सबसे मेजर निकल कर आ रहे हैं जिसके अंदर हमारी जो लाइफस्टाइल डिजीज है और जिसकी वजह से युवा भी सबसे ज्यादा अफेक्ट हो गया। और जैसा आप पूछ रहे हैं कि इस चीज को अगर प्रिवेंट की बात करें तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम स्कूल के स्तर पे ये इस चीज़ के ऊपर काम करना शुरू करें, स्पेसिफिकली लाइफस्टाइल डिजीज़ पे, क्योंकि अगर अभी भारत में भी बात करें, हम देश में भी देखें या प्रदेश में भी देखें, तो जो बीमारियों का ग्राफ है वो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज, मतलब जो जीवन शैली से संबंधित बीमारियां वो ज़्यादा बढ़ रही हैं। बाकी पहले हम बात करते थे कि मलेरिया, ट्यूबरक्लोसिस, ये सब कम्युनिकेबल डिजीज, बट अभी नॉन कम्युनिकेबल बहुत बढ़ गई है। डायबिटिक्स का हम कैपिटल बनते जा रहे हैं, हार्ट डिजीज का कैपिटल बनते जा रहे हैं, ब्लड प्रेशर का कैपिटल बनते जा रहे हैं। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं हमें नॉन कम्युनिकेबल डिजीज का ग्राफ कम करना पड़ेगा। और जैसा मेंटल हेल्थ के बारे में आपको बताया, सरकार ने अभी टेलीमानस जो शुरू की थी स्कीम, <clears throat> उसके अंदर पिछले कुछ टाइम के अंदर एक लाख से ज्यादा कॉल्स आ चुकी हैं। तो एक लाख से कॉल ज्यादा मतलब आप ये देखिए कि कितने लोगों को मेंटल हेल्थ इश्यूज है इस तरह के जो डिस्कस नहीं कर सकते, जो बता नहीं सकते हैं अपनी प्रॉब्लम। तो कहीं ना कहीं स्ट्रेस का भी इसमें एक काफी बड़ा रोल है। तो जब हेल्थ की बात करते हैं और सरकार भी जैसे उस तरफ बात कर रही है कि complete health, physical, mental, emotional health, उसके लिए मेंटल हेल्थ का भी काफी बड़ा रोल है। तो मुझे लगता है आगे आने वाले समय में इस तरह की जो टेलीमानस टाइप की जो स्कीम्स है वो भी ज़्यादा लॉन्च करनी पड़ेगी, क्योंकि भारत में ऐसा प्रचलन नहीं है, मेंटल हेल्थ को बहुत ज़्यादा लोग <clears throat> इग्नोर <clears throat> कर देते हैं, उस पर डिस्कशन भी नहीं करते हैं।
जी, आप Star Imaging and Path Lab चलाते हैं। Path Lab की बहुत बड़ी बात होती है, आपकी Path Lab के अंदर क्या खास है? क्योंकि जब एक आदमी को आप टेस्ट के लिए बोलते हैं तो वो चुनता है कि आप कहाँ जाएं। देखिए कुछ पे सस्ते टेस्ट हो सकते हैं या बहुत चीजें होती हैं, वो आपकी बाकी लैब से अलग क्यों है? और आप आपको क्यों चुने, आपकी Path Lab को क्यों चुने लोग?
बिल्कुल बिल्कुल जी जी बिल्कुल। देखिए, इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि Quality और Quality के साथ अफोर्डेबिलिटी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कि अगर हम प्राइवेट किसी भी सेंटर की बात करते हैं तो लोगों को लगता है कि बहुत ज़्यादा अफोर्डेबिलिटी होनी चाहिए। दूसरा, स्पेसिफिकली हम Path Lab के अंदर इस तरह से चीज़ें करते हैं कि जो आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली टेस्ट है। ऐसा नहीं कि सभी के लिए एक चीज़ फुलफिल हो सकती है। हो सकता है किसी का जेनेटिक स्ट्रक्चर डिफरेंट हो, लाइफस्टाइल डिफरेंट हो, कोई एक शहर में रहता है उसकी लाइफस्टाइल डिफरेंट है, गांव में रहता है उसकी लाइफस्टाइल डिफरेंट है, तो सभी के लिए एक तरह के टेस्ट प्लान नहीं होते। हमेशा हमने इसको इसी तरह से शेड्यूल किया हुआ है कि अगर कोई भी टेस्ट कराना चाहता है Star Imaging से, कोई भी प्रिवेंटिव चेकअप कराना चाहता है, तो उसका कंप्लीट हिस्ट्री एनालिसिस किया जाता है, उसका पूरा एनवायरनमेंट, उसकी फैमिली हिस्ट्री क्या है, उसका लाइफस्टाइल कैसा है, उसका सोने का समय कैसा है, ये सब चीज़ों को देख के फिर उसके लिए एक हेल्थ चेकअप प्लान किया जाता है, ताकि अननेसेसरली कई बार क्या होता है कि लोग बहुत सारी चीज़ें करा लेते हैं और उसमें उनको कराने का कोई फ़ायदा नहीं होता। तो उस तरह से हम लोगों ने इसके अंदर किया हुआ है कि हम बिल्कुल एक हमारे जो वेलनेस कंसल्टेंट है वो बात करते हैं, सबसे बात करके उनके अकॉर्डिंगली उनको टेस्ट प्लान करके देते हैं।
सर, अगर डॉक्टर समीर, अगर मैं बात करूं Star Imaging and Path Lab की, तो इसको लेकर आपका ड्रीम क्या है?
बिल्कुल, हाँ देखिए, जैसे अभी already private centre Star Imaging and Path Lab के चल रहे हैं, बट अभी हम PPP mode के ऊपर थोड़ा और ज़्यादा काम करना चाहते हैं, और जिस तरफ सरकार भी उस चीज़ के पक्ष में काफ़ी ज़्यादा है और कोविड के दौरान भी हम लोगों ने ऐसा देखा, तो Star Imaging एक तो पैथोलॉजी वाले फील्ड के अंदर काम कर रहा है, इसके साथ साथ हम लोगों ने अभी मेडिकल एजुकेशन में भी काम करना शुरू किया है पिछले कुछ सालों से, स्पेसिफिकली स्किलिंग के अंदर, Health Care स्किलिंग के अंदर। तो Health Care स्किलिंग के अंदर हमने Health Care कोर्सेज सभी तरह की जिनकी रिक्वायरमेंट है, आप देखिए बहुत सारे बच्चे बहुत तरह की चीज़ें कर लेते हैं, बट कहीं ना कहीं फिर भी एक वो अनएम्प्लॉयमेंट वाला इशू रहता है। कोविड के दौरान हमने देखा कि Health Care की डिमांड हमेशा रहती है और बच्चे जो भी Health Care वाले कोर्स करते हैं, पैरामेडिक्स, उनकी प्लेसमेंट भी अच्छी हो जाती है आमतौर पे, तो उसके ऊपर भी हम काम कर रहे हैं और स्पेसिफिकली कोशिश करते हैं कि जितने बच्चों को हम एब्जॉर्ब कर पाएँ PPP mode के थ्रू हम जहां पर जिस तरह की रिक्वायरमेंट होगी उसके लिए सरकार के साथ काम करेंगे और जो पैरामेडिकल इंस्टीट्यूट है उसके थ्रू हम बच्चों को एजुकेशन तो देंगे, अपस्किलिंग करेंगे और उनको प्लेसमेंट भी करेंगे।
जी। सर, चर्चा के हम आखिरी पड़ाव पर हैं। अब मैं आपसे एक, क्योंकि मैंने जो आपके बारे में पढ़ा, आप एजुकेशन सेंटर्स भी चलाते हैं, यानी स्वास्थ्य के साथ साथ शिक्षा के क्षेत्र पर भी फोकस है, तो उसको कुछ ना कुछ कनेक्ट भी कर रहे हैं कि दोनों चीजों को पैरेलल लेके चले तो फायदा होगा। जिस तरह आपने भी चर्चा के शुरुआत में कहा कि हमें कुछ चीजों जागरूकता फैलानी है तो स्कूल लेवल से ही शुरू करनी चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, एजुकेशन के मैंने आपको बताया कि स्पेसिफिकली इसकी डिमांड हम लोगों को पता लगी जब हमने पेंडेमिक के अंदर देखा कि हम लोगों के पास सब कुछ था, इंफ्रास्ट्रक्चर था, हॉस्पिटल में सारी सुविधाएं थी, सरकार में भी अगर हम देखें तो काफ़ी सारे हॉस्पिटल में सब कुछ, पर उन चीज़ों को ऑपरेट करने वाले लोग नहीं थे। तो इसी वजह से इसी चीज़ को देखते हुए हमने ये Star Education and Training Institute को भी शुरू किया और इसके अंदर हम दोनों तरह के प्रोजेक्ट करते हैं, प्राइवेट कोर्सेज तो कंडक्ट कराते हैं और इसके अलावा स्किल सेंटर्स भी इसके अंदर है कि शॉर्ट टर्म कोर्सेज, ताकि बच्चों को ठीक तरीके से जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज कराएं, स्पेशली Health Care के अंदर। Health Care के अंदर हमने देखा है कि बच्चे मोबिलाइज भी होते हैं, उनको लगता है कि हम भी हेल्थ में, हॉस्पिटल में काम करें, डायग्नोस्टिक सेंटर्स में काम करें, तो इजीली बच्चे मोबिलाइज भी होते हैं, इंटरेस्ट लेके करते भी हैं। शॉर्ट टर्म कोर्सेज हैं और उसकी फिर हम कोशिश करते हैं कि बच्चों को हम प्लेस भी करा पाएँ।
जी चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर समीर भाटी जी, आप हमारे साथ जुड़े और आपने स्वास्थ्य और शिक्षा के क्षेत्र में आप काम कर रहे हैं, आप ऐसे ही तरक्की करें, हमारी आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।